दोस्तों Xiaomi and Redmi के फ़ोन्स के ऊपर आपको बहुत ही जल्दी Android 11 का नया update देखने के लिए मिल जाएगा। तो दोस्तों मेरे पास एक पूरी लिस्ट आ गई है कौन-कौन से डिवाइसेस के ऊपर Android 11 का नया update मिलेगा। इसके साथ साथ उन डिवाइसेस की भी लिस्ट है जिनके ऊपर एंड्रॉयड का नया update नहीं आएगा, यानी अगर आपके पास वो सारे फ़ोन्स हैं और आपके पास जो भी एंड्रॉयड वर्जन है वो आपके फ़ोन के लिए फ़ाइनल वर्जन होगा, अब आपको कोई भी नया update नहीं मिलने वाला है। तो सारी चीज़ें दोस्तों इस वाले वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। दोस्तों साथ में ये भी बताऊंगा कि कब तक ये नया update आ सकता है, सब कुछ बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखते रहिए। एंड दोस्तों उसके पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं करके रखा है तो इसी तरीके की टेक वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर से कीजिए और बेल को ऑल पे सेट करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Android 11 की सबसे पहले अगर बात करते हैं तो बहुत सारे ऐसे लेटेस्ट फीचर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे Android 11 के ऊपर, जो कि आपके फ़ोन के एक्सपीरियंस को और भी ज़्यादा स्मूथ एंड ईजी बना देंगे। इसके साथ साथ बिल्ट इन स्क्रीन रिकॉर्डर का भी आपको सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा एंड आपको परमिशन रीसेट का भी एक फ़ीचर देखने के लिए मिलेगा। तो बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं। इसके साथ साथ Android 11 बाकी सारे एंड्रॉयड वर्जन के कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा सिक्योर भी होने वाला है। तो काफ़ी बढ़िया update है एंड अगर आपके फ़ोन के ऊपर ये update आ जाता है तो ये आपके फ़ोन की लाइफ को एक दो साल और एक्सटेंड कर देगा, क्योंकि आपके फ़ोन के ऊपर वो सारे नए एप्लीकेशंस भी सपोर्ट होने लगेंगे जिनका रिक्वायरमेंट Android 11 होगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Xiaomi के कई सारे फ़ोन्स के ऊपर ऑलरेडी Android 11 का स्टेबल update आ चुका है, जैसे कि Mi 10, Mi 10 Pro, Redmi K30 Pro, Redmi K30 5G, Mi 10 Youth Edition, Mi CC9 Pro, Mi 10 Ultra, Mi 9T, ऐसे बहुत सारे डिवाइसेस हैं। इसके साथ साथ Redmi Note 9 Pro के ऊपर भी स्टेबल update आ चुका है इंडिया के अंदर Android 11 का। इसमें से कुछ डिवाइसेस ऐसे हैं जिनके लिए update बीटा वर्जन में आया है और सिर्फ चाइना के अंदर अभी अवेलेबल है, लेकिन कुछ ऐसे डिवाइसेस हैं जिनके लिए स्टेबल वर्जन आ चुका है एंड ग्लोबल लेवल पे आ चुका है वो। तो नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं list of eligible Xiaomi and Redmi phones for Android 11, यानी ये वो लिस्ट है जिन फ़ोन्स के ऊपर Android 11 का update मिलेगा, ये चीज़ कंफर्म हो चुकी है। तो इस लिस्ट में दोस्तों अगर आपका डिवाइस है तो फिर आपको बहुत ही जल्दी Android 11 का update मिलने वाला है। यहाँ पे दोस्तों एक एक करके मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे है Xiaomi Mi Note 10 Pro, Mi Note 10, Mi Note 10 Lite, Mi 10, Mi 10 Pro, Mi 10 Lite, Mi 10 Youth Edition, Redmi 10X 5G, Redmi 10X 4G, Redmi 10X Pro 5G, Redmi Note 9, Redmi Note 9S, Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max, Redmi K20, Redmi K20 Pro, Redmi K20 Pro Premium, other Redmi K30, Redmi K30 Pro, K30 Pro Zoom, K30i 5G, K30 5G Racing, Mi A3, Mi CC9, Mi CC9e, Mi CC9 Pro, Black Shark 3, Black Shark 3 Pro, Black Shark 3S, Black Shark 2, Black Shark 2 Pro, Poco X2, Poco X3 NFC, Poco X3, Poco F2 Pro, Poco M2, Poco M2 Pro, Xiaomi Mi 9 Lite, Xiaomi Mi 9, Xiaomi Mi 9 Explorer Transparent Edition, इसके साथ है Xiaomi Mi 9 SE, तो गाइज़ यहाँ पे ओवरऑल एक बहुत लंबा सा लिस्ट है Redmi 9, 9C, 9A, 9i, Mi 10 Ultra, K30 Ultra, Redmi 9 Prime, Redmi 9 India, इसके बाद Redmi Note 9 5G, Poco M3। तो इस वाले लिस्ट के अंदर आप अपने डिवाइस को चेकआउट कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आपका डिवाइस है तो बहुत जल्दी आप Android 11 को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर पहले वाले लिस्ट के अंदर आपके फ़ोन का नाम नहीं था तो आप ये वाला लिस्ट चेक कर सकते हैं। ये उन डिवाइसेस का लिस्ट है जिनके ऊपर अभी कंफर्म नहीं हुआ है ऑफिशियली कि Mi के इन फ़ोन्स के ऊपर या फिर Redmi के इन फ़ोन्स के ऊपर Android 11 आएगा या फिर नहीं आएगा। तो इस वाले लिस्ट के अंदर है दोस्तों Redmi Note 8, Redmi Note 8T और इसके साथ साथ एक बहुत पॉपुलर डिवाइस जो कि मेरे पास भी है Redmi Note 8 Pro को भी अभी उसी लिस्ट के अंदर दिया गया है। हालांकि दोस्तों हार्डवेयर स्पेसिफिकेशंस को अगर हम देखते हैं तो Redmi Note 8 Pro Android 11 को आसानी से रन कर सकता है, बट अभी वो चीज़ फाइनल नहीं किया गया है कि उसको अपडेट मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। साथ में दोस्तों यहाँ पे Redmi Note 7 Pro, Note 7, Note 7s, Black Shark, Redmi Y3, Redmi Y2, Redmi 5, Redmi 5A, Redmi 4, ऐसे बहुत सारे फ़ोन्स हैं यहाँ पे। तो इस वाले लिस्ट के अंदर अगर आपका फ़ोन है तो अभी आपको वेट करना पड़ेगा और ये चीज़ अभी कंफर्म नहीं है कि इनको अपडेट मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों जो आउटडेटेड वाले Mi के फ़ोन्स हैं या फिर Redmi के फ़ोन्स हैं और वो जो इस लिस्ट के अंदर हैं उनको तो डेफिनेटली अपडेट नहीं मिलने वाला है, बट Redmi Note 8 Pro जैसे जो डिवाइसेस हैं उनके लिए हो सकता है अपडेट आ भी सकता है या फिर नहीं भी आ सकता है। सो गाइज़ आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया तो नीचे लाइक का बटन है उसको ज़रूर से प्रेस कर दीजिए एंड नीचे अगर आपको कुछ क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, वहाँ पे आप पूछ सकते हैं।